Hello friends, welcome to Knowledge Seekers guys. तो इस वीडियो में गाइस मैं बात करने वाला हूँ BestPolytechnicColleges In Nagpur, ताकि आपको थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिले कि कौन से कॉलेज में हमें एडमिशन लेना चाहिए, और मैं आपको कुछ डिटेल्स भी बताऊंगा कि किस कॉलेज में कितनी ब्रांचेस है, ताकि आपको पता चले कि ये ब्रांचेस इस कॉलेज में अवेलेबल है भी या नहीं। तो गाइस वीडियो को पूरा एंड तक देखना ताकि जितनी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूँ वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए। तो देखिए गाइस, अगर हम बात करते हैं नागपुर के पॉलिटेक्निक कॉलेजेस के बारे में, तो जो सबसे फेमस और सबसे अच्छा कॉलेज माना जाता है गाइस वो है गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक, जिसे हम जीपी के नाम से भी जानते हैं। तो गाइज़ ये है नियर मंगलवाड़ी बाज़ार सदर नागपुर। इसके जो फ़ोन नंबर है गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो, ईमेल आईडी, वेबसाइट ये आप देख सकते हो। और इसका जो डिटेल वीडियो है गाइज़ वो भी मैंने बनाया है, और इसका जो कट ऑफ वीडियो है वो भी मैंने बनाया है। तो अगर आप सोच रहे होगे कि इस कॉलेज में एडमिशन लेना है तो गाइज़ वो वीडियो आप ज़रूर देखना, ताकि आपको पता चले कि कितना कट ऑफ होता है और कितना हमें स्कोर करना पड़ेगा। उन दोनों वीडियोज़ के लिंक गाइज़ आपको आई बटन पर मिल जाएगी। इस कॉलेज में गाइज़ काफ़ी ज़्यादा और काफ़ी अच्छे अच्छे ब्रांचेस है, जैसे civil engineering, mechanical, E N T C, electrical, packaging, metallurgy, I T, computer, textile, automobile, travel and tourism, mining. तो मतलब ऑलमोस्ट जितनी भी अच्छी अच्छी ब्रांचेस होती है तो गाइज़ इस कॉलेज में आपको मिल जाएगी। और इसके अलावा गाइज़ गवर्नमेंट कॉलेज है तो आपको जो फीस है गाइज़ वो भी कम लगेगी। और यहाँ पे एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ में भी बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे स्पोर्ट्स के लिए यहाँ पे काफ़ी अच्छे ग्राउंड्स वगैरह है। तो अगर आप सोच रहे हो गाइज़ डिप्लोमा करने के लिए तो ये one of the best college रहेगा अकॉर्डिंग टू और मी। एंड मैंने मेरे फ्रेंड्स को भी पूछा जो जीपी में थे, तो अगर आपको किसी से बात करना हो जो एक स्टूडेंट हो इस कॉलेज का, तो गाइज़ मैंने डिस्क्रिप्शन में कुछ इंस्टाग्राम के लिंक्स दिए, तो अगर आप उनको मैसेज करते हो तो वो आपको बता सकते हैं कि कैसा ये कॉलेज है, तो उनसे आपको वो इन्फॉर्मेशन मिल सकती है, ठीक है। फिर है गाइज़ श्री दत्ता मेघे पॉलिटेक्निक। तो देखिए गाइज़ मैं रैंकिंग वाइज नहीं बता रहा हूँ, मैं बस आपको इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि पॉलिटेक्निक के जो रैंकिंग्स है वो नहीं आती है, ठीक है। तो अगर रैंकिंग्स होती तो मैंने आपको वन टू थ्री फोर बताया होता, बस मैं अरेंज करके बता रहा हूँ कि जो डिटेल्स है वो बता रहा हूँ, ताकि आपको पता चले कि किस कॉलेज में कौन सी कौन सी ब्रांचेस है और कैसा कॉलेज है, ठीक है। तो देखिए श्री दत्ता मेघे पॉलिटेक्निक, ये भी कॉलेज काफ़ी अच्छा माना जाता है। यहाँ पे जो डिटेल्स है गाइस वो देखने को मिलेगी। अगर आपको ट्रेनिंग प्लेसमेंट्स वगैरह में बात करना है तो यहाँ पे जो ईमेल आईडीज़ वगैरह है वो दी है, अप्रूव्ड बाय ए आई सी टी और एफिलेटेड टू msbte। तो जब भी कोई भी कॉलेज में आप एडमिशन लोगे तो ये ज़रूर देखना कि क्या वो कॉलेज ए आई सी टी से अप्रूव्ड है या नहीं। तो ए आई सी टी से अगर अप्रूव्ड होता है तो काफ़ी अच्छा होता है। इस कॉलेज में भी काफ़ी अच्छी अच्छी ब्रांचेस है guys, electronics, electronics and telecommunication, computer, IT, civil, mechanical, electrical, chemical और साइंस। तो देखिए गाइस जो फर्स्ट कॉलेज मैंने आपको बताया था तो इसमें travel and tourism, automobile, textile, तो जिनको भी टेक्सटाइल वगैरह करना है तो गाइस जीपी आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि वो वहाँ पे टेक्सटाइल इंजीनियरिंग से रिलेटेड बहुत सारी बातें आपको सीखने को मिल जाएगी, ठीक है। फिर है गाइस जी एस रायसोनी पॉलिटेक्निक, तो ये भी कॉलेज अच्छा माना जाता है। यहाँ पे एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ भी आपको करने मिलेगी और यहाँ पे गाइस इवेंट स्पेशली बहुत अच्छे होते हैं, जैसे बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ भी आपने आते हैं और आपने पेपर में भी देखा होगा कि बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ आते हैं, तो काफ़ी अच्छे प्रोग्राम्स वगैरह भी होते हैं और टीचिंग भी अच्छा है गाइस। तो देखिए अगर आपको जीपी वगैरह नहीं मिलता है तो आप इन कॉलेजेस के बारे में सोच सकते हो।
यहाँ पे कोर्स ऑफर्ड में guys automobile engineering, computer technology, electronics and telecommunication, mechanical engineering, electrical, civil, फिर कंप्यूटर, तो ये सारी ब्रांचेस है। तो अगर आपको इन ब्रांचेस में एडमिशन लेना है तो आप ले सकते हो, बट इसके अलावा कोई ब्रांचेस नहीं है तो फिर आपको दूसरा कॉलेज ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट है गाइज अंजुमन पॉलिटेक्निक, तो ये भी अच्छा माना जाता है और स्टडीज़ के लिए, मतलब अगर आपको बस पढ़ाई करना है तो ये कॉलेज अच्छा माना जाता है, ऐसा मैंने सुना है। तो देखिए गाइज यहाँ पे भी डिटेल्स है, आप देख सकते हो डिटेल्स। ये भी मंगलवाड़ी बाज़ार रोड पे ही है, जैसे जीपी है वहाँ पे उसके ही आसपास है गाइज ये कॉलेज। और यहाँ पे कोर्स से ऑफर्ड है वो ज़्यादा नहीं है, civil engineering, computer engineering, E N T C, mechanical engineering और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। फिर है गाइज धर्मपेट पॉलीटेक्निक, ये है north Ambazari road near Ambazari lake. तो देखिए गाइज अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि घर के पास भी कॉलेज चाहिए तो थोड़ा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि जो कॉलेजेस है थोड़ा दूर रह सकते हो। और यहाँ पे आने जाने के लिए गाइज नागपुर में फ़िलहाल तो कोई भी प्रॉब्लम आपको फेस नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि जो ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ है गाइज़ वो काफ़ी अच्छी हो चुकी है। तो आपको ऐसा मत सोचो कि थोड़ा दूर है तो ये नहीं लेना चाहिए, पास वाला है वो लेना चाहिए, तो ऐसा मत करना। अगर दूर भी है बट अगर अच्छा कॉलेज आपको मिल रहा है तो आप ज़रूर लेना गाइज़। इसकी वेबसाइट आप यहाँ पे देख सकते हो। Courses offered civil engineering, computer, mechanical, electrical, electronics, humanities, Y C M O U और सी ई पी। तो देखिए अगर आपको ये दोनों में इंटरेस्ट होगा तो ये भी आप कर सकते हो। फिर गाइस शंकर राव धवड़ पॉलीटेक्निक, तो इसका भी नाम काफ़ी जाना माना है। इस कॉलेज का जो है गाइज एड्रेस वो आप यहाँ पे देख सकते हो, फैक्स नंबर वगैरह, ईमेल वगैरह सब कुछ है। Course offered E N T C, electrical, mechanical, I T और कंप्यूटर। फिर ओम पॉलीटेक्निक, फिर यहाँ पे तुलसीराम गायकवाड़ जे डी पॉलीटेक्निक, तो जे डी पॉलीटेक्निक भी अच्छा माना जाता है। इसका जो न्यूज़पेपर जैसा कुछ तो भी आता है तो उसमें सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है गाइज़। अगर आपके पास वैसा होगा तो आप देख सकते हो, या फिर वेबसाइट पे जाके भी आप इस इस कॉलेज की जो इन्फॉर्मेशन है गाइज़ ले सकते हो। देखिए जब भी आप किसी भी कॉलेज में एडमिशन लोगे तो उस कॉलेज के वेबसाइट पे ज़रूर जाके देखना गाइज़ कि क्या फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराता है, और जो प्लेसमेंट्स वगैरह भी होती है गाइज़ किसी किसी कॉलेज में हम मानते हैं कि डिप्लोमा में ज़्यादा प्लेसमेंट नहीं होते, बट अगर आपको अच्छा कॉलेज मिलता है तो आपको प्लेसमेंट भी अच्छा खासा मिल सकता है, ठीक है। तो ये कॉलेज भी ठीक है और अच्छा है, इसमें भी आप सोच सकते हो एडमिशन लेने का। फिर है Kamthi polytechnic, Pragati college of engineering, Nua college of engineering, Wainganga college of engineering and management, Priyadarshini institute of Priyadarshini polytechnic institute Nagpur. तो देखिए गाइस बहुत सारे कॉलेजेस हैं, मतलब 50 से भी ज़्यादा कॉलेजेस है, तो मुश्किल हो जाता है किसी को भी चुनना कि कौन सा कॉलेज अच्छा है। और ये भी मुश्किल हो जाता है कि हर वेबसाइट पे जाके उसके डिटेल्स चेक करो। इसलिए गाइस मैंने ऐसा वीडियो नहीं बनाया कि हर कॉलेज के वेबसाइट पे जाके पूरी डिटेल्स में बनाऊँ, क्योंकि बहुत सारे कॉलेजेस है और अगर हम पूरे कॉलेजेस से कंपेयर करेंगे तभी हमें समझता है कि कौन सा कॉलेज अच्छा है, ठीक है। तो इसलिए गाइस मैं ये नहीं बोल रहा कि जितने मैंने आपको बताए वही अच्छे, इसके अलावा भी और अच्छे कॉलेजेस है, बट ये कॉलेज काफ़ी अच्छे माने जाते हैं और स्टूडेंट्स भी प्रेफर करते हैं इन कॉलेजेस में जाने का। तो गाइस देखिए, अगर आपको अच्छे परसेंटाइल हो गए तो आप इन कॉलेजेस के बारे में सोचते हो और सोच सकते हो। और इसके अलावा भी गाइस बहुत सारे कॉलेजेस है तो उनके बारे में भी आप सोच सकते हो, ठीक है। तो जो डिटेल्स है गाइस, जैसे कोर्स ऑफर वगैरह, तो वही बताने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया था। तो गाइस आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो मे भी मिल गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट या फिर क्वेरी होती है तो गाइस ज़रूर कमेंट सेक्शन में या फिर मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके डीएम कर देना गाइस। मैं ट्राई करूँगा कि आपके जितने भी प्रॉब्लम्स या फिर डाउट्स है वो सॉल्व हो जाए। तो गाइज़ इस वीडियो में इतना ही। होप्स आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है गाइज़ तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन के थ्रू अपडेट्स मिलते रहे।